पिछली कड़ी में हमने बलबन के राजत्व के सिद्धांतों की चर्चा की थी। एक गुलाम पृष्ठभूमि से ऊपर उठकर एक विशाल सल्तनत का स्वामी बन जाना अलग बात थी और सल्तनत में राजत्व के सिद्धांत रूपी प्राण फूंक देना बिल्कुल अलग बात थी। किंतु बलबन ने ये दोनों कार्य सफलतापूर्वक कर दिखाए थे। बलबन का जन्म ईसवी 1200 में तुर्किस्तान में हुआ था, जो अब कजाकिस्तान कहलाता है। सैकड़ों साल तक यह क्षेत्र चीन के अधीन था, उसके बाद रूस के अधीन हुआ तथा अब एक अलग स्वतंत्र मुस्लिम देश है। उस काल में एक योद्धा के लिए सित्यासी वर्ष की आयु प्राप्त करना एक बहुत ही कठिन बात थी, किंतु बलबन ने सित्यासी वर्ष की आयु पाई। उसने अपनी इच्छा के अनुसार अपना जीवन जिया, किंतु उसके जीवन काल के कुछ हिस्से अच्छे नहीं निकले। जब हम बलबन के जीवन का विश्लेषण करते हैं तो पाते हैं कि वह एक ऐसा कुरूप किंतु भाग्यवान मनुष्य था, जिसने परिस्थितियों के क्रूर हाथों से स्वयं को बचाकर परिस्थितियों को अपनी गुलाम बना लिया था। बलबन का शरीर मज़बूत था, किंतु उसकी कद काठी सुंदर नहीं थी। उसका कद छोटा और रंग काला था। उसके चेहरे पर चेचक के दाग थे। उसकी भद्दी सूरत के कारण Iltutamish ने उसे खरीदने से मना कर दिया था। तब बलबन ने विनम्र भाव से कहा था, जहाँ पनाह, जहाँ आपने इतने सारे गुलाम अपने लिए खरीदे हैं तो ईश्वर के लिए मुझे खरीद लीजिए। बलबन की कुरूपता के कारण ही बलबन को भिश्ती का काम सौंपा गया था। बलबन का पिता खान था, किंतु बलबन का बचपन गुलाम के रूप में बीता। उसे बुखारा, गजनी तथा दिल्ली जैसे शहरों में बेचा गया, जहाँ भाग्य के उत्कर्ष के लिए अनेक मार्ग खुले हुए थे। यह बलबन के भाग्य का ही प्राबल्य था कि उसे ख्वाजा जमालुद्दीन तथा Iltutamish जैसे योग्य मालिकों ने खरीदा। इससे बलबन के उत्कर्ष के मार्ग खुल गए। उसे शिक्षित होने तथा राजकृपा प्राप्त करने का अवसर मिल गया। भाग्य के बल पर वह निरंतर आगे बढ़ता चला गया।
सुल्तान Iltutamish की कृपा से बलबन मलिक बना, किंतु सुल्तान रुकनुद्दीन फिरोज शाह का विरोध करने के कारण जेल में बंद कर दिया गया। रजिया ने बलबन पर कृपा की, किंतु उसने रजिया के साथ विश्वासघात करके उसे मरवा दिया, क्योंकि वह औरत का सुल्तान बनना अल्लाह के आदेश के खिलाफ मानता था। मसूद शाह के काल में बलबन पर पुनः शाही कृपा हुई और उसे अमीर हाजिब के पद पर नियुक्त किया गया। बलबन ने मसूद शाह से भी विद्रोह किया तथा उसके स्थान पर नासिरुद्दीन को सुल्तान बनाने में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। बलबन में कूटनीति से काम लेने की क्षमता थी। जब Sultan Nasiruddin ने उसे प्रधानमंत्री के पद से हटाकर हांसी भेज दिया तो उसने विद्रोह का मार्ग न अपनाकर सुल्तान का आदेश चुपचाप स्वीकार कर लिया तथा अपने भाग्य को अपने पक्ष में होने की प्रतीक्षा करने लगा। जब भाग्यवश उसे पुनः दिल्ली में बुलाकर पुराने पद पर बहाल किया गया तो उसने सुल्तान को पूरी तरह से अपने पक्ष में करने के लिए अपनी पुत्री का विवाह सुल्तान के साथ कर दिया। इससे दरबार में अन्य कोई अमीर उसे चुनौती देने योग्य नहीं रहा। इस प्रकार सुल्तानों को बनाते बिगाड़ते वह स्वयं भी सुल्तान बन गया। जीवन के इन अनुभवों ने उसे परिपक्व बना दिया। जब हम बलबन के शासनकाल की समग्र समीक्षा करते हैं तो हम पाते हैं कि दिल्ली सल्तनत के समक्ष कुतुबुद्दीन ऐबक के समय से जो समस्याएँ चली आ रही थीं, वे समस्त समस्याएँ बलबन के समय में भी ज्यों की त्यों विद्यमान थीं। पश्चिमोत्तर सीमांत क्षेत्र में खोखरों का उपद्रव, पश्चिमोत्तर सीमा पर मंगोलों के आक्रमण, दिल्ली के निकट मेवातियों के उत्पात, गंगा यमुना के दोआब में हिंदुओं के विद्रोह, राजपूताना, बुंदेलखंड तथा बघेलखंड में हिंदू सरदारों के विद्रोह, बंगाल के गवर्नरों के विद्रोह, अमीरों के षड्यंत्र आदि बहुत सी ऐसी समस्याएँ थीं जो पूरे गुलाम वंश के शासन के दौरान बनी रहीं तथा बलबन के शासन के दौरान अपने यौवन पर थीं। बलबन इनमें से केवल षड्यंत्रकारी अमीरों की समस्या का स्थायी समाधान ढूंढ सका था। शेष समस्याएँ कुछ समय के लिए दब अवश्य गई थीं, किंतु बलबन के मरते ही फिर से उठ खड़ी हुईं।
बलबन ने राजपूत शासकों की तरफ़ से आँखें मूंदने की ठीक वैसी ही विचित्र नीति अपनाई थी, जैसी कि Iltutamish तथा रजिया ने मंगोलों के प्रति अपनाई थी। रजिया ने यही नीति राजपूतों के संबंध में भी अपनाई थी। संभवतः इसी कारण Iltutamish और रजिया सल्तनत के भीतर की समस्याओं पर ध्यान दे पाए थे। बलबन ने मंगोलों पर तो कड़ी कार्यवाही की, किंतु राजपूतों के संबंध में उसने रजिया की नीति का अनुसरण किया। बलबन ने केवल एक बार चित्तौड़ पर आक्रमण करके पराजय का स्वाद चखा और समझ गया कि अभी दिल्ली सल्तनत ने इतनी शक्ति प्राप्त नहीं की है कि वह राजपूताना के राजपूतों से सीधे भिड़ सके। संभवतः बलबन इस बात को भी जानता था कि चौहान सम्राट पृथ्वीराज को मोहम्मद गौरी ने जिस धोखे से मारा था, वह धोखा हिंदू राजाओं के साथ बार बार नहीं दोहराया जा सकता। इस काल के हिंदू राजा अधिक सतर्क थे। इसलिए कहा जाता है कि बलबन की सैनिक उपलब्धियाँ उतनी बड़ी नहीं हैं जितनी बड़ी शासकीय उपलब्धियाँ हैं। अगली कड़ी में देखिए, बलबन के कठोर स्वभाव से भयभीत शहजादा सल्तनत छोड़कर भाग गया। कृपया इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं शेयर करें। धन्यवाद।